नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Today Talk के इस वीडियो में। दोस्तों बात करेंगे राजस्थान वनपाल वनरक्षक सीधी भर्ती के बारे में, जिसकी संशोधित विज्ञप्ति बोर्ड ने जारी कर दी है ग्यारह तीन दो हज़ार बाईस को। हालांकि मैंने दोहरा क्लासेस पर इसके बारे में आपको डिटेल से जानकारी दी है। अभी दोस्तों काफी कुछ सवाल आ रहे थे, कुछ डाउट्स आ रहे थे इस भर्ती को लेकर कि किसको आवेदन करना है, किसको नहीं करना है और परीक्षा की स्कीम क्या है, सिलेबस क्या है, बहुत सारे सवाल आ रहे हैं। तो उन सभी का जवाब मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। ध्यान से समझिएगा किस तरह से इसकी सिलेक्शन प्रोसेस रहती है, फिजिकल कैसे होता है, सिलेबस डिटेल से कहां मिलेगा, हर तरह की जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि ये जो भर्ती है ये दो हज़ार बीस में निकाली गई थी, लेकिन ई डब्ल्यू एस को आरक्षण मिलने की वजह से और पदों में पदों की संख्या में वृद्धि करने की वजह से इसकी जो विज्ञप्ति है वो संशोधित की गई है। अब इसमें जो पदों की संख्या है वो बढ़ाकर वनरक्षक के लिए तेईस सौ कर दी है और वनपाल के लिए निन्यानवे कर दी है। पहले आप सभी को पता है कि जो पदों की संख्या थी वो कम थी, ग्यारह सौ कुछ थी, और अब उसमें वृद्धि होगी, यानी ग्यारह सौ अठहत्तर पद थे, अभी तेईस सौ निन्यानवे पद इसमें रहने वाले हैं। तो यहाँ पर इस संशोधित विज्ञप्ति में सबसे पहले पदों का विवरण दिया गया है, जिसको आप बाद में आराम से देख लेना कि कौन सी कैटेगरी में कितने पद है। यहाँ पर विशेष बात यह है कि आवेदन किसको करना है। देखिए यहाँ पर स्पष्ट लिखा है कि जिन लोगों ने दो हज़ार बीस की विज्ञप्ति के अनुसार आवेदन कर दिया है उनको दोबारा आवेदन करने की कोई आवश्यकता नहीं है। लेकिन जब आपने दो हज़ार बीस की विज्ञप्ति के अनुसार आवेदन किया था और उसमें आपने कोई गलती की है तो आप भी संशोधन करवा सकते हैं। आपको नया आवेदन करने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि उसमें आपकी फीस लगेगी। संशोधन करने की कोई फीस नहीं रखी गई है। अब दूसरी बात को समझिए, जो लोग दो हज़ार बीस की विज्ञप्ति के अनुसार योग्य नहीं थे लेकिन अभी इस टाइम वो योग्य हैं तो वो आवेदन कर सकते हैं, चाहे वो एज के क्राइटेरिया से देख लो, चाहे वो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के अनुसार देख लो। तो कहने का मतलब यह है कि जिन लोगों ने पहले आवेदन कर दिया था, फॉर्म एकदम सही है, कोई दिक्कत नहीं है, तो उनको आवेदन नहीं करना है। अगर गलती की है तो आपको संशोधन का ऑप्शन मिल जाएगा, S S O I D के माध्यम से आप उसमें संशोधन कर सकते हैं या ई मित्र के माध्यम से करवा सकते हैं। जो नए लोग हैं उनके लिए योग्यता की शर्तें वही रहेगी, लेकिन इस समय के अनुसार यानी इस संशोधित विज्ञप्ति दो हज़ार बाईस के अनुसार उनको शर्तें पूरा करना है, ठीक है। इसके बाद में दोस्तों बात करते हैं कि इसका जो एग्जाम है वो कब होगा। तो एग्जाम के बारे में हमें जानकारी दी गई है। फॉर्म इसके चौदह तीन दो हज़ार बाईस से रीओपन होंगे, तो चौदह तीन बाईस से लेकर आप उनतीस तीन बाईस तक अप्लाई कर सकते हो। जितने भी आप नए लोग हो आप आवेदन कर सकते हो। और इसकी जो परीक्षा शुल्क है वो पहले की तरह सेम रहेगी, उसमें कोई संशोधन नहीं किया गया है। अब दोस्तों यहाँ पर परीक्षा का जो माह है वो हमें अक्टूबर बताया गया है, अक्टूबर दो हज़ार बाईस में इसकी परीक्षा होनी है, लेकिन परीक्षा तिथि घोषित नहीं की है, डेट घोषित नहीं की है, महीना घोषित कर दिया है कि अक्टूबर दो हज़ार बाईस में इसकी परीक्षा हो जाएगी। और संभवतः अक्टूबर दो हज़ार बाईस में परीक्षा हो जाएगी, क्योंकि आप देखिए दो हज़ार बीस में इसकी विज्ञप्ति जारी हो हुई थी, तो दो हज़ार इक्कीस बाईस बाईस जो है वो चल रहा है, तो लगभग दो साल इसको होने वाले हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि इसकी परीक्षा की स्कीम क्या रहेगी, क्योंकि बहुत सारे नए लोगों को पता नहीं है और बहुत सारे पुराने लोग भी ऐसे हैं जो बार बार कमेंट करते हैं कि सर इसका एग्जाम किस प्रकार से होगा, सिलेबस क्या रहेगा। तो यहाँ पर देखिए, अगर हम बात करें वनपाल की, तो वनपाल का जो एग्जाम है वो हंड्रेड मार्क्स का होगा और हंड्रेड ही क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे और दो घंटे का समय आपको दिया जाएगा। सेम ही वनरक्षक में है, हंड्रेड मार्क्स का एग्जाम होगा, हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, दो घंटे का समय आपको दिया जाएगा। अब यहां पर देखिए बताया गया है सभी क्वेश्चन जो है वो ऑब्जेक्टिव टाइप आपसे पूछे जाएंगे, वस्तुनिष्ठ पूछे जाएंगे, ठीक है। अब बहुवैकल्पिक यानी एम सी क्यू टाइप पूछे जाएंगे। इसके बाद में सभी प्रश्नों के अंक क्या होंगे, समान होंगे। अब काफी लोग कमेंट करते हैं बार बार सर नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, तो इसमें स्पष्ट लिखा है कि वन थर्ड की आपकी इसमें नेगेटिव मार्किंग रहने वाली है, ठीक है। और यहां पर यह भी बता दिया गया है कि पांच गुना अभ्यर्थियों को पास किया जाएगा शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए, यानी एग्जाम में जो लोग बैठने वाले हैं उनमें से जितनी पोस्ट है उसका पांच गुना बुलाया जाएगा, किसमें, शारीरिक दक्षता परीक्षा में। ऐसे में अगर हम बात करें तो तेईस सौ इंटू पांच आप कर लीजिए, कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा ग्यारह हजार पांच सौ। ग्यारह हजार पांच सौ लोगों को बुलाया जाएगा शारीरिक दक्षता परीक्षा यानी फिजिकल के लिए, ठीक है। इसके बाद में यहां पर बताया गया है आगे पाठ्यक्रम के बारे में। देखिए पाठ्यक्रम विस्तृत नहीं दिया है, शॉर्ट में दिया गया है, थोड़ा कंफ्यूज करने वाला है, लेकिन यह समझ में आ जाता है। वनपाल की भर्ती की परीक्षा पाठ्यक्रम की बात करें तो यहां पर इसमें बताया गया है कि राजस्थान राज्य के विशिष्ट संदर्भ के साथ में सीनियर सेकेंडरी स्तर के सामान्य ज्ञान, सीनियर सेकेंडरी स्तर का सामान्य ज्ञान यानी बारहवीं स्तर का सामान्य ज्ञान पूछा जाएगा। फिर इसमें दैनिक विज्ञान है, गणित है, सामाजिक अध्ययन है, भूगोल, इतिहास, संस्कृति, कला, समसामयिक विषय आदि समाविष्ट है, ठीक है। और वस्तु परक प्रकार के प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। तो आप कहोगे सर रीजनिंग, तो रीजनिंग यहाँ पर नहीं दिया गया है। काफी लोग ये भी कमेंट करते हैं कि सर हम रीजनिंग की तैयारी करें या नहीं करें, तो रीजनिंग इस एग्जाम में नहीं आने वाली है। मैथमेटिक्स जरूर है, बाकी आपके सारे सब्जेक्ट है, राजस्थान का भूगोल, राजस्थान का इतिहास, राजस्थान की कला संस्कृति, ये सब आपको अच्छे से तैयार करना है। इसके बाद वनरक्षक की भर्ती परीक्षा के पाठ्यक्रम की बात करें तो इसमें भी यही लिखा है। इसमें फर्क इतना है कि इसमें माध्यमिक स्तर का है और इसमें सीनियर सेकेंडरी स्तर का है। इसमें बताया गया है दैनिक विज्ञान है, गणित है, सामाजिक अध्ययन है, भूगोल, इतिहास, संस्कृति, कला, समसामयिक विषय शामिल किए गए हैं। समसामयिक विषय यानी करंट अफेयर्स इसमें आपसे पूछा जाएगा। तो ये आपका सिलेबस दिया गया है। वैसे मैं आपको बता दूं कि विस्तृत सिलेबस को समझने के लिए और फिजिकल को डिटेल से समझने के लिए मैंने जो राजस्थान वनरक्षक वनपाल क्लासेस की प्लेलिस्ट बना रखी है उसमें आपको वीडियोस मिल जाएंगे। और मैंने अप्रोक्स मुझे अच्छे से याद नहीं है, लेकिन मैंने फोर्टी या फिफ्टी के आसपास वीडियो सेशन करवाए हैं आपको वनरक्षक वनपाल की तैयारी के लिए। वो वीडियो सेशन आप देख सकते हैं, उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा और फर्स्ट कमेंट में या आई बटन में आपको मिल जाएगा। और अब दोस्तों पुनः हम अपनी तैयारी स्टार्ट करेंगे, तो शानदार तरीके से मैं आपको टेस्ट सीरीज करवाऊंगा। तो जितने भी लोग आप नए हैं वो धोरा क्लासेस को जरूर SUBSCRIBE कर लें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें। साथ ही साथ दोस्तों जो हमारा टेलीग्राम चैनल है उसको भी आप जरूर ज्वाइन करें, उसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया, वहां भी आपको अपडेट्स मिल जाएगी, रोज स्टडी मटेरियल मिल जाएगा। और फिजिकल और संपूर्ण सिलेबस की जानकारी के लिए आपको जो स्क्रीन पर वीडियो दिखाई देंगे अभी, वो वीडियो आप जरूर देख लेना ताकि आपको और ज्यादा जानकारी मिल सके। फिजिकल के बारे में मैंने अलग से आपको डिटेल से सारी जानकारी दी है, तो जितने भी लोग नए हैं या जिनको फिजिकल के बारे में अभी तक नहीं पता है वो जरूर ये स्क्रीन पर जो वीडियो दिखाई दे रहे हैं ये देख लीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद। उम्मीद है ये जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जो भी आपका फ्रेंड तैयारी करना चाहता है उसके साथ में ये वीडियो शेयर कर दीजिएगा।